हेलो स्टूडेंट, मैं एकता सिंह आप सभी का Gyan Chaitanya चैनल में बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। तो इसमें आज हम प्राचीन भारत के इतिहास से ही संबंधित क्वेश्चन देखेंगे। तो थर्टीन क्वेश्चन हो चुके थे और फिर यहाँ से शुरू करते हैं हम। निम्नलिखित में से किसने लिखा कि प्राचीन भारत में दास प्रथा विद्यमान नहीं थी? तो बिल्कुल आंख बंद करके मेगास्थनीज मेगस्थनीज जो है यहाँ पर सही हो जाएंगे। मेगस्थनीज सेल्यूकस निकेटर द्वारा चंद्रगुप्त मौर्य की राजसभा में भेजा गया यूनानी राजदूत था। यवन राजदूत में मेगस्थनीज तत्कालीन समाज में दास प्रथा प्रचलित होने का कोई उल्लेख नहीं करता है। उसके अनुसार समस्त भारतवासी स्वतंत्र हैं, इसमें कोई भी दास नहीं है। भारतीय विदेशियों तक को दास नहीं बनाते तथा अपने देशवासियों की तो बात ही क्या है। तो ये इस तरह से उन्होंने मेगस्थनीज ने लिखा था अपनी पुस्तक इंडिका में। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस राज्य का शासक डियोडोटस प्रथम था? तो आंसर क्या हो जाएगा? बैक्ट्रिया, बैक्ट्रिया का था शासक डियोडोटस। व्याख्या देखते हैं। बैक्ट्रिया में स्वतंत्र राज्य का संस्थापक डियोडोटस प्रथम था। इसे सीरियाई शासक एंटियोकस प्रथम ने बैक्टीरिया का गवर्नर नियुक्त किया था। डियोडोटस प्रथम एक महत्वाकांक्षी शासक थे। इनके मन में बैक्टीरिया बैक्ट्रिया को स्वतंत्र करने की उत्कृष्ट अभिलाषा थी। अंततः एंटियोकस के उत्तराधिकारियों की दुर्बलता तथा उसके पश्चिमी प्रदेशों में व्यस्त होने के कारण इन इनसे तीसरी सदी ईसा पूर्व के मध्य में किसी समय अपनी स्वतंत्रता घोषित कर दी। आगे देखते हैं, कौटिल्य के अनुसार कौटिल्य के अनुसार राजा की ओर से सिक्के तैयार करने वाले अध्यक्ष को क्या कहा जाता था? तो लक्षणा लक्षणा अध्यक्ष जो है सिक्के तैयार करने वाले थे। तो ये कौन बताते हैं? कौटिल्य जी बताते हैं अपनी अर्थशास्त्र पुस्तक में। सिक्के संचालन करने का अधिकार राज्य को था। लक्षण अध्यक्ष जो है सिक्के जारी करता था और जब लोग सिक्के बनवाते थे तो उन्हें राज्य को लगभग तेरह तेरह सही मतलब साढ़े तेरह प्रतिशत ब्याज रूपिका और परीक्षण के रूप में देना पड़ता था। आगे देखते हैं, अशोक के द्वादश शिलालेख क्या आदर्श प्रस्तुत करते हैं? तो द्वादश शिलालेख जो है सभी धार्मिक उदारता का बिल्कुल करते हैं, सभी संप्रदायों के सार की वृद्धि का ये भी सही, उपयुक्त में से किसी का नहीं। तो यहाँ पर क्या है, उपयुक्त दोनों, पहला हो जाएगा दूसरा हो जाएगा, ये गलत हो जाएगा। बाकी देखते हैं कि अशोक ने द्वादश यानी दसवें शिलालेख में धार्मिक उदारता तथा सभी संप्रदायों की सार की वृद्धि का उल्लेख किया है। अशोक अपने दृष्टिकोण को अधिक स्पष्ट करते हुए हैं कहते हैं कि मनुष्य को अपने धर्म का आदर और दूसरे धर्म की अकारण निंदा नहीं करनी चाहिए। ऐसा करने पर अपने संप्रदाय की वृद्धि करता है तथा दूसरे के संप्रदाय का उपकार करता है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा ग्रंथ उल्लेख करता है कि अशोक श्रीनगर यानी कश्मीर का संस्थापक था? तो कश्मीर का संस्थापक था, ये कौन सा ग्रंथ कहता है? तो ये ग्रंथ कहता है राज तरंगिणी। कौन कहता है? राज तरंगिणी। कश्मीर कवि कल्हण की राजतरंगिणी से पता चलता है कि अशोक का कश्मीर पर अधिकार था। उसके अनुसार अशोक ने कश्मीर में श्रीनगर की स्थापना की थी और धर्मारिविणी विहार में अशोकेश्वर नामक मंदिर की स्थापना की थी। कल्हण ने अशोक को कश्मीर का पहला मौर्य शासक बताया है। अगला क्वेश्चन है, श्रवण बेलगोला स्थित है, तो ये है कर्नाटक में। कर्नाटक में है श्रवण बेलगोला मैसूर कर्नाटक की चंद्रगिरी तथा इंद्रगिरी पहाड़ियों के बीच स्थित है। प्राचीन काल में यह जैन धर्म का प्रसिद्ध केंद्र था। जैन अनुश्रुति के अनुसार चंद्रगुप्त मौर्य अपने जीवन के अंतिम दिनों में जैन आचार्य भद्रबाहु का शिष्य बने तथा सिंहासन छोड़कर इसी स्थान पर चले गए। आगे देखते हैं, भारत पर लिखने वाले निम्नलिखित विदेशी विद्वानों का सही कालक्रम बताना है। मतलब एक क्रम बताना है जो उन्होंने प्राचीन भारत में लेखन किया है। तो यहाँ पर टीसीएस, मेगस्थनीज, प्लिनी, कॉस्मस और इंडिकोप्लेस्तिस जो है ये सही हो जाएगा। फिर से देखते हैं, टेसियस जो है चौथी शताब्दी ईसा पूर्व, फिर उसके बाद मेगस्थनीज, फिर उसके बाद प्लिनी और कस, कॉस्मस जो है 540 ईसा पूर्व आए थे। तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा? बी हो जाएगा। अगस्टस के रोम के सिक्के किस से प्राप्त होते हैं? तो अरिकामेडु से प्राप्त होते हैं। किससे प्राप्त होते हैं? अरिकामेडु से। आगे देखते हैं, तो ये वाला जो क्वेश्चन है बहुत ही इम्पोर्टेंट है। यूजीसी नेट अक्सर इससे ही क्या है क्वेश्चन हमारे सामने रखते हैं, तो बहुत इंपॉर्टेंट है, आने की बिल्कुल संभावना है इस क्वेश्चन की। आगे देखते हैं अगस्टस, ये भी बहुत नया क्वेश्चन है। तो अरिकामेडु में अगस्टस के रोम के सिक्के प्राप्त हुए हैं। अब ये अरिकामेडु जो है पांडिचेरी से तीन किलोमीटर दूर कोरोमंडल तट पर स्थित एक बंदरगाह था। यहाँ से चीन, मलाया, रोम से व्यापार संचालित होता था। 1945 ईस्वी में व्हीलर एवं कैसल ने यहाँ उत्खनन में अनेक रोम बस्तियों के अवशेष प्राप्त किए थे। उत्खनन से प्राप्त सिक्कों के आधार पर अरिकामेडु प्रथम शताब्दी ईसा पूर्व से द्वितीय शताब्दी ईसा पूर्व तक के मध्य प्रसिद्ध के शिखर रहे हैं। पेरिप्लस में इसका उल्लेख है। यहाँ चोल शासकों की मुद्राएँ बहुतायत में मिली हैं। रोमन शासक अगस्तस तथा ताइबेरियस के सिक्के भी प्राप्त होते हैं। आगे देखते हैं सातवाहनों की शासकीय भाषा क्या थी? तो सातवाहनों की शासकीय भाषा प्राकृत थी। सातवाहन काल में महाराष्ट्री प्राकृत प्राकृत भाषा दक्षिण भारत में बोली जाती थी। सातवाहनों की यह राष्ट्रभाषा थी। सातवाहनों के अभिलेख इसी भाषा में लिखे गए हैं। हाल नामक राजा एक महान कवि था जिसे गाथा सप्तशती नामक प्राकृत भाषा के श्रृंगार रस प्रधान गीति काव्य की रचना की थी। आगे देखते हैं तांडा। तांडा एक समृद्ध समुद्र पत्तन था किनका? तो चेंडो, चेरों का। आगे देखते हैं गुप्त और गुप्तोत्तर काल में सोने के सिक्के के लिए प्रयुक्त होने वाले दिनार शब्द किससे निष्पन्न है? तो ये है ग्रीक से। दिनार जो है ग्रीक से हैं। आगे देखते हैं किसके सोने के सिक्कों पर हीन धातु के मिश्रण और का प्रतिशत सर्वाधिक है? तो ये हो जाएँगे स्कंदगुप्त। स्कंदगुप्त के सिक्कों में जो है प्रारंभिक व्याख्या देखते हैं यहाँ पर। प्रारंभिक गुप्त मुद्राएँ कुषाण मुद्राओं के आधार पर 121 ग्रेन तोल मानकर जारी की गई थी। यद्यपि उनका वास्तविक भार जो है 118 से लेकर 123 ग्रेन के बीच रहा है। इसमें 90 प्रतिशत शुद्ध स्वर्ण की मात्रा होती थी। स्कंदगुप्त के समय तक औसतन तौल मान जो है 144 ग्रेन हो गया था और शुद्ध स्वर्ण की मात्रा जो है 70 प्रतिशत के लगभग हो गई थी। इसके पश्चात हूण आक्रमण के 54 प्रतिशत रह गई थी। आगे देखते हैं दासों की मुक्ति का विस्तृत निरूपण सर्वप्रथम मिलता है। तो मुक्ति का विवरण कौन से ग्रंथ में मिलता है? तो नारद स्मृति ग्रंथ में हमें मिलता है कि नारद में दास के पंद्रह प्रकार बताए गए हैं और दास मुक्ति का विधान भी सर्वप्रथम नारद ने ही बताया है। आगे देखते हैं गंधिकों के सिक्के कौशाम्बी गंधिकों के सिक्के चलाए गए, इसका प्रमाण कहाँ से मिलता है? कौशाम्बी से। आगे है निम्न में से किस ग्रंथ पर मेघातिथि ने टीका लिखी है? तो मेघा निधि मेघा तिथि ने टीका लिखी है मनुस्मृति। मनुस्मृति हो जाएगा। क्या हो जाएगा? मनुस्मृति। मनुस्मृति के प्रसिद्ध भाष्यकार टीका जो है मनुस्मृति के मेघातिथि गोविंद राज तथा कुल्लुक भट्ट है। तो दो बिल्कुल याद रखना है, यूजीसी नेट ने ये क्वेश्चन बिल्कुल पूछा है और आगे भी पूछ सकता है। तो एक बार कुल्लुक भट्ट पूछा था तो इस बार मेघातिथि गोविंद राज पूछ सकता है। तो आपको दोनों ही रखना है याद। इसके अलावा याज्ञवल्क्य टीकाकार कौन है? याज्ञवल्क्य टीकाकार जो है विश्वरूप विज्ञानेश्वर अपराक हैं।
आगे सामान्य परिस्थितियों में स्त्री धन के उत्तराधिकार में प्रथम अधिकार किसका होता था? पुत्रियों का होता था। स्त्री धन को उत्तराधिकार में प्राप्त करने का अधिकार पुत्री को दिया जाता था। यदि स्त्री की कोई संतान नहीं होती थी तो धन उसके पिता तथा भाई के पास चला जाता था। स्त्री धन के उत्तराधिकार के लिए अविवाहित कन्याओं को ही प्राथमिकता दी जाती थी। यदि कन्याएँ विवाहित हैं तो, तो उन्हें समान भाग दिए जाने का विधान था। अगला क्वेश्चन देखते हैं। निम्नलिखित में से किन धर्म शास्त्र लेखक पैतृक संपत्ति में पुत्र का जन्मा अधिकार मानते थे? तो आंसर हमारा क्या हो जाएगा? जी जीमूत वाह जो है सही आंसर हो जाएगा। जीमूत वाह। जीमूत वाह मानते हैं कि पुत्र का जन्मा अधिकार मानते हैं, पुत्र का जन्मा अधिकार। आगे है एक तरफ लेखक है, एक तरफ विषय है। तो यहाँ पर चरक जो है वो हो जाएंगे चिकित्सा से, चरक जो है चिकित्सा से हो जाएंगे। विशाख दत्त भास्कराचार्य हो जाएंगे, विशाख दत्त नाटक से हो जाएंगे, दो हो गया, ये एक हो गया। बारह मिहिर ये हो जाएंगे ज्योतिषी से और भास्कराचार्य गणित से। तो दो तीन एक चार, दो तीन एक चार, ये है सी नंबर। आगे देखते हैं, तो ये व्याख्या वही है जो बताई गई थी। अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा ग्रंथ बलात् इस्लाम में मिलाए गए हिंदुओं को पुनः हिंदू धर्म में परिवर्तित करने के नियमों को बताता है? तो आंसर क्या हो जाएगा? देवल स्मृति। देवल स्मृति जो है वो ये बताती है कि अगर कोई मुसलमान आ, कोई हिंदू मुसलमान बन गया है और वो वापस हिंदू धर्म में आना चाहता है तो उसके लिए कुछ नियम बनाए गए हैं। उस नियम जो बुक बनाई गई है उस नियम की उसको देवल स्मृति कहते हैं। देवल स्मृति में बलात् मतलब जबरदस्ती इस्लाम में मिलाए गए हिंदुओं को पुनः हिंदू धर्म में परिवर्तित करने की विधि का वर्णन है। देवल ऋषि ने सिंधु तट पर आसीन होकर उन हिंदुओं को शुद्ध करके उन्हें मलेच्छों ने सबलतापूर्वक बंदी बना लिया था और उन्हें गोरक्षा का वध करने तथा उसका मांस खाने के लिए विवश किया गया था। आगे देखते हैं, योगनीपुर। योगनीपुर किसका नाम था? दिल्ली का था। ये कहाँ से मिलता है? पालम की बावली अभिलेख से मिलता है। आगे देखते हैं, और यहाँ पर संभवतः कोई मदन पाल शासक ग्यारह सौ इलेवन सिक्सटी सिक्स में योगनीपुर पर शासन कर रहा था, ऐसा बताता है बावल बावली पालम बावली अभिलेख। आगे देखते हैं निम्नलिखित में से कौन कन्नौज नगर पर अधिकार के त्रिकोण संघर्ष में शामिल नहीं था? तो चोल नहीं थे, बिल्कुल हो जाएगा चोल नहीं थे। हर्ष के पश्चात कन्नौज विभिन्न शक्तियों के आकर्षण का केंद्र बना, उसे वही स्थान प्राप्त हुआ जो गुप्त युग तक मगध का था। उत्तर भारत का चक्र चक्रवर्ती शासक बनने के लिए कन्नौज पर अधिकार करना आवश्यक समझा जाने लगा। अतः इस पर अधिकार करने के लिए आठवीं शताब्दी की तीन बड़ी शक्तियां पाल, प्रतिहार, राष्ट्रकूट के बीच त्रिकोणीय संघर्ष प्रारंभ हो गया, जो आठवीं नवीं शताब्दी के उत्तर भारत के इतिहास की सर्वाधिक महत्वपूर्ण घटना है। आगे देखते हैं निम्नलिखित धर्मशास्त्र लेखकों में से कौन गहड़वाल राजा गोविंद चंद्र का मंत्री था? तो लक्ष्मीधर हो जाएंगे। आगे है धर्मशास्त्रकार लक्ष्मीधर गढ़वाल वंशी शासक गोविंद चंद्र के मंत्री थे। लक्ष्मीधर ने कृत्य कल्प तरु नाम सर्व प्रसिद्ध ग्रंथ गोविंद चंद्र के आग्रह पर लिखा था। यह ग्रंथ चौदह अध्यायों में विभक्त है। आगे देखते हैं निम्नलिखित में से प्रबंध चिंतामणि का लेखक कौन है? तो मेरुदंड हो जाएंगे। कौन हो जाएंगे? मेरुदंड। अगला क्वेश्चन है कल्हण की राजतरंगिणी का रचना हुई थी बारहवीं शताब्दी में। कब हुई थी? बारहवीं शताब्दी में। कश्मीरी कवि कल्हण तथा उसके ग्रंथ राजतरंगिणी का ऐतिहासिक दृष्टि से सर्वाधिक महत्व है। इस ग्रंथ की रचना जो है कश्मीर नरेश जय सिंह के काल में हुई थी। उसके आठ तरंगों में कश्मीर देश का प्रारंभ से लेकर बारहवीं शताब्दी तक का इतिहास वर्णित है। आगे देखते हैं कश्मीर में परिहासपुर नगर की स्थापना किसने की थी? तो ललितादित्य ने की थी। ललितादित्य ने कश्मीर में परिहासपुर नगर बसाया था, श्रीनगर बसाया था अशोक ने, और परिहासपुर बसाया था ललिता ललितादित्य ने। ललितादित्य एक बहुत बड़ा वास्तु निर्माता था। कल्हण उसके अनेक महलों, भवनों और मंदिरों के निर्माण का उल्लेख करता है। मार्तंड तीर्थ ने उसके बनवाए हुए मार्तंड मंदिर के अवशेष आज भी मिलते हैं, जो अपनी टूटी हुई आधुनिक अवस्था में भी अपनी विशालता, सौंदर्य और स्थापत्य की शैली और अलंकरण से हमें सहज ही उत्कृष्ट करते हैं। उसने परिहासपुर नगर की नगर बसाया और वहाँ खुद भी वो वहाँ पर रहा है। मिहिर भोज का ग्वालियर अभिलेख प्रतिहारों की उत्पत्ति प्रारंभ करता है लक्ष्मण से। किससे करता है? लक्ष्मणों से करता है, लक्ष्मण से। अनेक राजपूत वंशों की भांति गुर्जर प्रतिहार उत्पत्ति का प्रश्न भी विवाद स्पष्ट है। स्वयं प्रतिहारों के अभिलेखों और समसामयिक साहित्यिक साक्ष्यों में उन्हें रघुकुल वंशी क्षत्रिय कहा गया है। मिहिर भोज की ग्वालियर प्रशस्ति में उन्हें राम के छोटे भाई लक्ष्मण से जोड़ा गया है, जिसने इंद्र के मध्य को चूर करने वाले मेघनाथ के विरुद्ध युद्ध कर शत्रुओं को रोकने में प्रतिहार अर्थात गढ़ के द्वार का काम किया था।
अगला क्वेश्चन है, संगमरमर में उत्कृष्टतम उत्कीर्णन के लिए भारत में प्रख्यात जैन मंदिर दिलवाड़ा हो जाएगा। दिलवाड़ा दिलवाड़ा आबू के पर्वतों, आबू पर्वत पर कई मंदिर प्राप्त होते हैं। यहाँ पर प्रसिद्ध संगमरमर के मंदिर हैं जिन्हें दिलवाड़ा कहा जाता है। सोलंकी यानी चालुक्य नरेश भीमदेव प्रथम के मंत्री विमल शाह ने ग्यारहवीं शताब्दी में विमल शाही नामक मंदिर बनवाया था। अनुश्रुति के अनुसार विमल शाह ने पहले कुंभेरियों में पार्श्वनाथ के 360 मंदिर बनवाए थे, किंतु उनकी इष्ट देवी अम्बा ने किसी बात से नाराज होकर पांच मंदिरों के सिवाय सभी को जला दिया तथा विमल शाह को दिलवाड़ा में आदिनाथ का मंदिर बनवाने का आदेश स्वप्न में दिया। उसने परमार नरेश को 56 लाख रुपए में भूमि क्रय कर इस मंदिर का निर्माण करवाया था। अगला क्वेश्चन है, वो है कलचुरी राजा जिसका स्तंभ अभिलेख बंगाल के वीरभूमि जिले से मिलता है, तो आंसर क्या हो जाएगा? कर्ण हो जाएगा। कलचुरी राजा जिसका स्तंभ बंगाल के वीरभूमि जिले में, तो कर्ण हो जाएगा। कलचुरी शासक कर्ण अथवा लक्ष्मी कर्ण अपने वंश का सर्वाधिक शक्तिशाली राजा थे। उसने कुल आठ अभिलेख मिलते हैं जिसमें से हम उनकी उपलब्धियों का ज्ञान प्राप्त करते हैं। कर्ण के पैकोर यानी कि वीरभूमि जिला लेख से पता चलता है कि वहाँ की देवी को स्तंभ समर्पित किया गया था। अगला क्वेश्चन है, पूर्व मध्यकाल में दंड पाशिक था पुलिस अधिकारी। अगला क्वेश्चन है, चोल स्थानीय स्वशासन के लिए उत्तरदायी समितियों के सदस्यों के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? तो वे मतदान द्वारा चुने जाते थे, ये वाला जो है सही नहीं है। बाकी वे चिट्ठी निकाल कर चुनते थे, ये सही है। सदस्य बनने के लिए उन्हें कतिपय शर्तों का पूरा करना होता था, ये भी सही है। चोरी के अपराध में दंडित कोई भी व्यक्ति सदस्य नहीं बन सकता था, तो ये भी सही है। उत्तर मेरू से प्राप्त परांतक प्रथम कालीन दो अभिलेख से समिति के सदस्यों के निर्वाचन के संबंध में भी कुछ सूचनाएं दी गई हैं। तदनुसार समिति के सदस्यों को चुनने के लिए प्रत्येक गांव को तीस वार्डों में बांटा जा जाता था। प्रत्येक वार्ड से एक एक व्यक्ति का चुनाव लॉटरी निकाल कर किया जाता था। गंगो चोलपुरम जो है राजेंद्र प्रथम की हो जाएगी, गंगो को गंगो कोंड चोलपुरम। आगे है, और इसका जो इस गंगोकोंड चोलपुरम मंदिर का निर्माण जो है राजराज के पुत्र राजेंद्र प्रथम के शासनकाल में हुआ था। आगे है, निम्नलिखित में से किस मंदिर का शिखर द्रविड़ शैली का है? तो द्रविड़ शैली का तेली मंदिर हो जाएगा, ग्वालियर का तेली मंदिर। दक्षिण भारत में किसी तेलंगाना ब्राह्मण ने ग्वालियर के यात्रा की और दक्षिण में द्रविड़ शैली के तेली मंदिर का निर्माण करवाया था। आगे निम्नलिखित में पल्लव रथों में से सबसे छोटा कौन है? तो द्रौपदी का है, द्रौपदी का।
पल्लव काल में मामल शैली में एकादश मंदिरों का निर्माण किया गया, उन्हें रथ कहा गया। सर्वप्रथम रथ है द्रौपदी रथ, नकुल सहदेव रथ, अर्जुन रथ, भीम रथ, धर्मराज रथ, गणेश रथ, पिंडारी रथ तथा वलय कुट्टी को रथ। द्रौपदी रथ सबसे छोटा है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसके आघात पर मार्को पोलो भारतीय धन के एक बड़े भाग के अपव्यय पर दुख प्रकट करता है? तो ये आंसर हो जाएगा यहाँ पर घोड़े का। आगे है, निम्नलिखित में उनके प्रारंभ होने के कालक्रम में नीचे दिए कूट का उपयोग करना है। तो सबसे पहले मतलब सबसे पहले कौन आया, फिर कौन आया, फिर कौन आया। तो सबसे पहले जो है वो आए थे कली संवत हुआ, कली संवत, फिर उसके बाद विक्रम संवत, फिर उसके बाद शक संवत और सबसे लास्ट में गुम गुप्त संवत। तो कली संवत जो है तीन हजार एक सौ दो ईसा पूर्व, तीन हजार दो सौ एक सौ दो ईसा पूर्व का है। विक्रम संवत फिफ्टी सेवन का है और शक संवत जो है सेवेंटी एट का है। विक्रम संवत फिफ्टी सेवन का है और शक संवत जो है वो फिफ्टी सेवन ईस्वी में, गुप्त संवत जो है तीन सौ उन्नीस में आरंभ किया गया था। आगे निम्नलिखित में से किसके विषय में चार अश्वमेध संपादन करने के हैं? तो प्रवरसेन हो जाएगा। वाकाटक नरेश प्रवरसेन प्रथम एक धर्मनिष्ठ ब्राह्मण थे जिसके चार अश्वमेध तथा एक वाजपेयी यज्ञ अतिरिक्त अन्य वैदिक यज्ञों का अनुष्ठान किया गया था। आगे है, किस आधुनिक अंचल से प्राचीन पंचाल की पहचान की जा सकती है? तो पांचाल की पहचान करना है तो पांचाल जो है रोहिलखंड हो गया। पांचाल क्या हो गया? रोहिलखंड के बरेली, बदायूं और फर्रुखाबाद के जिलों से मिलकर प्राचीन पांचाल जनपद बनता है। प्रारंभ में इसके दो भाग थे, उत्तरी पांचाल जिसकी राजधानी अहिछत्र थी और दक्षिणी पांचाल की काम्पिल्य थी। आगे देखते हैं, भारतीय तर्क विद्या का प्राचीनतम ग्रंथ कौन है? तर्क विद्या तो न्याय सूत्र हो जाएगा। न्याय दर्शन का प्रवर्तन गौतम ने किया था, जिन्हें अक्षपाद भी कहा जाता है। न्याय का शाब्दिक अर्थ है तर्क या निर्णय है, जो इस बात का सूचक है कि यह दर्शन मुख्यतः बौद्धिक विश्लेषण तथा तार्किक है। इसे धर्मशास्त्र, प्रमाणशास्त्र, वाद विद्या, हेतु विद्या, अन्वीक्षिकी भी आदि नाम से भी जाना जाता है। इसका मूल ग्रंथ जो है गौतम कृत न्याय सूत्र है, जिस पर वात्स्यायन ने न्याय भाष्य नामक टीका टीका लिखी थी। तो I hope आपको ये वाले क्वेश्चन सीरीज आपको पसंद आए होंगे। पसंद आए हों तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। जल ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें। इतने सालों से मेरे कोई सब्सक्राइबर इतने बड़े भी नहीं हैं, तो मैं आपसे रिक्वेस्ट कर रही हूँ, तो प्लीज़ प्लीज़ सब्सक्राइब करें।
और ज़्यादा से ज़्यादा इस चैनल को बढ़ाएं। तो I hope आपको पसंद आया होगा। मिलते हैं एक और वीडियो के साथ। पूरा वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।